Hello Friends, Welcome to my YouTube Channel आज हम देखेंगे एक ऐसा creation जो आपको किसी ने दिखाया नहीं होगा वो है AI creation तो मैं आप सबको बता दू कि AI topic पुराना है लेकिन खुद का AI कैसे बनाते है ये भी तो पता होना चाहिए ये है Stable Diffusion का Toolbox इसका interface भी बाकी के AI tool जैसा है Normally हम क्या करते है? Prompt लिखते है, Generate को क्लिक करते है और Output बहार आता है Same यही Pay भी करना है लेकिन यहां Models की File Add करना होगा और वो File कैसे Add करते है और इस Model File को कैसे बनाते है ये भी मैं आप सबको दिखाऊंगा मैं आप सबको बता दू कि मैंने Prompts Already एक Notepad में टाइप कर रखे है और Models Files जो मैंने Create किये है उसका Link में दिस्क्रिप्शन में दे दूंगा आप चाहे तो आप वहाँ से Download कर सकते है ये जो Model Files है आप खुद से बना सकते है चाहे वो Bollywood हो, Tollywood हो या खुद का Face क्यों ना हो तो अब मैं Notepad से Prompt Copy करके Prompt Box में पेस्ट करूंगा चाहे तो आप कुछ भी Edit कर सकते हो उस Prompt में मैंने Negative Prompt भी Copy पेस्ट किये है ये होने के बाद Generate बटन पे क्लिक करना है अब देख रहे हो Image Generate हो रहा है फाइल को पेस्ट करने के बाद ही वो File SD टूल में दिखेगी मैंने एक AI के वेब साइट पे कुछ Model Files अपलोड किये है तो आप सब बहा से उस File को डाउनलोड कर सकते है AI वेब साइट पे मैंने Generate किये हुए कुछ images भी अपलोड किये है चाहे तो आप वो भी देख सकते हो तो आज के लिए इतना ही फिर मिलेंगे अगले वीडियो के साथ तो आपजर के साथ झाल